हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और मज़े में ही रहिए। आज हम बनाने जा रहे हैं घर पे पड़ी बेकार चूड़ियों का क्राफ्ट Diwali decor के लिए। ये मैंने चूड़ियाँ ले ली है, ये बहुत पुरानी और ख़राब हुई चूड़ी है, आप ये ऐसा ही यूज़ करें। और आज हम बनाने जाए बनाने जा रहे हैं कैंडल होल्डर, दिया होल्डर, कुछ भी कह लीजिए। ये मैंने इस साइज़ की चूड़ी ली है। आपको एक जैसी चूड़ी लेनी है, यानी छोटी हो या बड़ी हो, लेकिन होनी एक ही साइज़ की चाहिए, छोटी या बड़ी नहीं लेनी है। तीन एक जैसी और तीन एक जैसी। ये मैंने यहाँ पर ऊन ले ली है। आप मन मर्जी से यहाँ पर रिबन ले सकते हैं, ऊन ले सकते हैं, कुछ भी इसके ऊपर लपेटने के लिए आप ले सकते हैं। मैंने ऊन ली है और इसको हम इसको डबल नहीं लपेटेंगे, इसको हम सिंगल ही लपेटेंगे, क्योंकि सिंगल लपेटने से इसकी सफाई ज़्यादा आती है। डबल लपेटने से ये ऊंची नीची उबड़ खाबड़ दिखती है। और इस तरह से हम इस पर लपेटते जाएंगे। इस तरह से बिल्कुल टाइट टाइट रखनी है, ढीली नहीं रखनी है। ढीली रखने से अच्छी नहीं लगती। पूरे के ऊपर लपेट देंगे हम। ये देखिए इस तरह से इसको हम जो बनाने जा रहे हैं उसको कैंडल होल्डर या दिया होल्डर या फिर छोटा स्टूल, गुड्डे गुड्डियों का स्टूल भी कह सकते हैं, कान्हा को भी बिठा सकते हैं उसके ऊपर। इस तरह से हमने इस चूड़ी पर पूरे के ऊपर लपेट ली है और ऐसे ही हम इन दोनों के ऊपर भी लपेटेंगे, ऐसे ही। ये देखिए, और जो तीन और थी मैंने उनके ऊपर भी लपेट ली है, तीन एक जैसी और तीन एक जैसी ये रखनी है हमें। देखिए कितनी सुंदर है, मन तो ऐसा कर रहा है कि इन्हें पहन लूँ, कितनी नई हो गई है, नया लुक। और ये लेस ले ली है और इस लेस को हम इसके ऊपर लपेटेंगे। आप इसके ऊपर कोई गोटा, लेस कुछ भी यूज़ कर सकते हैं।
जब लेस को शुरू में लपेटे ना शुरू करें ना, तब इसको सुई धागे से पक्का कर ले या फिर ग्लू गन से चिपका ले और इस तरह से सबके ऊपर लपेट देंगे। गाइस, अगर बोलने में या फिर वीडियो में कोई गलती हो तो माफ़ कर देना और आपका प्यार और सपोर्ट मेरे साथ ऐसे ही बनाए रखना और लाइक और subscribe ज़रूर कर देना। इसको हम इसके ऊपर टाइट टाइट और बिल्कुल सफाई से लपेट देंगे और काटने के बाद यहाँ इसको चिपका देंगे ताकि ये उधड़े नहीं। ये मैंने लगा दी, देखो कितनी सुंदर लग रही है। और ऐसे ही हम इन सब के ऊपर भी ऐसा ही लगाएंगे सारी लेस को। ये देखिए बिल्कुल न्यू चूड़ी बन गई है। और ये जो दो कड़े लिए हैं मैंने, यहाँ पर आप दो दो चूड़ी भी चिपका सकते हैं। जो वो चूड़ी है उन, उनसे थोड़े से बड़े साइज़ में लिए हैं और थोड़ा सा मोटा होना चाहिए, चाहे एक कड़ा हो या फिर दो या फिर तीन चूड़ी को हम आपस में जोड़ कर बना सकते हैं। मेरे पास ये कड़े बेकार पड़े थे तो मैंने ले लिए हैं। और ये कार्डबोर्ड ले लिया है और कार्डबोर्ड हमको इसके जो अंदर का जो साइज़ है ना, उस जितना काटना है, बाहर की साइड वाला नहीं, अंदर की साइड वाला काटना है। ये देखिए, अगर आपको मेरी वीडियो, मेरा क्राफ्ट अच्छा लगता है, पसंद आ रहे हैं तो भर भर के लाइक और कमेंट कीजिए। अगर कोई गलती है तो कमेंट में बताइए, हम इसे सुधारेंगे। और ये मैंने पेपर ले लिया है और इसके साइज़ का हम काट लेंगे। इसको गुलाई में काट लेंगे। ये देखिए, ये पतला जो पेपर आता है ना वो है, ये मोटे वाला नहीं है, पतला रंगीन पेपर। और ये ग्लू से इसके ऊपर चिपका देंगे ऐसे बीच में। और चिपकाने के बाद ये एक्स्ट्रा कागज़ है, इसको हम ऐसे काट देंगे पूरे को। और काटने के बाद इसको अंदर की तरफ मोड़ मोड़ कर चिपका देंगे।
मैं सारे क्राफ्ट घर की बेकार चीज़ों के ही बनाती हूँ गाइस। मेरे पास इतनी फैसिलिटी नहीं है, मेरे पास जो है मैं उसी का यूज़ करती हूँ। ये ऐसा क्राफ्ट है यूट्यूब पे आज तक किसी ने नहीं बनाया है। ये देखो दोनों मैंने तैयार कर लिए हैं और जो वे कड़े थे उनके ऊपर हम, हम ऊन लपेटेंगे। चूड़ियों के ऊपर हमने सिंगल ऊन लपेटी थी और कड़ों के ऊपर हमें डबल ऊन लपेटनी है ताकि ये थोड़ा सा हैवी लगे। इस तरह से हमें शुरू करना है। ये बिल्कुल आसानी से लिपट जाती है। ये ऊन ज़्यादा लंबी थी इसलिए मैंने ये छोटा सा गोला बना लिया है ताकि लपेटने में आसानी हो। इस तरह से बिल्कुल टाइट टाइट कसते रहना है और लपेटते रहना है। ये देखिए गोला बनाने के बाद काम जल्दी हो रहा है। हम ऐसे ही इस ऊन को पूरे के ऊपर लपेटेंगे और ये जो दूसरा कड़ा है इसके ऊपर हम ये रेड ऊन लपेटेंगे। तो हम दोनों कड़ों को तैयार कर लेंगे। ये कर लिया है हमने तैयार। ये उन चूड़ियों से ज़्यादा मोटा, थोड़ा सा मोटा और ज़्यादा हैवी बन गया है। हमें ऐसा ही बनाना है। और ये लेंस थी जो पतले वाली, जो उन चूड़ियों के ऊपर लपेटी थी वही, और इसको हम यहाँ पर गांठ लगाकर पक्का कर लेंगे शुरू में। इसको भी हम ऐसे ही लपेटेंगे जैसा कि चूड़ियों के ऊपर आपने देखा था। ढीली नहीं रखनी है ये, वरना भद्दी लगेगी।
इतनी लपेटने के बाद इसको यहाँ से काट के चिपका देंगे और इस कंगन जैसा ही हमें दूसरा बनाना है। बिल्कुल नए कंगन बन गए हैं। पार्टी में भी हम डाल के जा सकते हैं इसको। ये देखिए, ये हमने दोनों बना लिए हैं। और ये मनके वाली लेस है, मैंने ये पुराने सूट से उधेड़ी हुई लेस है। ऐसी दुकानों में भी मिल जाती होगी या फिर और मनके भी लगा सकते हैं। मेरे पास ये थी तो मैंने ये यूज़ कर ली, ऐसे लगा दी है मैंने इसके ऊपर। कितने अच्छे लग रहे हैं। और जो कार्डबोर्ड हमने बनाया था वो यहाँ पर ऐसे आप ग्लू ले सकते हैं, ग्लू गन से चिपका सकते हैं। इसके बीच में ऐसे चिपकाएंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, मुझे तो बहुत सुंदर लग रहा है। आप लोग ज़रूर बताइएगा प्लीज़ कमेंट में कैसा लग रहा है। ये देखो, ऐसा ही ये दूसरा वाला देखो, दोनों तैयार हो गए हैं। अब है इन चूड़ियों की बारी। इन चूड़ियों को यहाँ से ग्लू गन से ऐसे चिपकाना है। ये बात ध्यान में ज़रूर रखना कि मैं कैसे चिपका रही हूँ, ऐसे ही आप लोगों को चिपकाना है। इसको यहाँ चिपका देंगे। ये देखिए, ये हमारा स्टैंड बन गया है। बेकार की चूड़ियाँ हम फेंकते हैं, उन्हीं का देख लो कितना अच्छा क्राफ्ट बन गया है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसको हम ऐसे रख लेंगे और इन तीनों चूड़ियों के ऊपर यहाँ पर ग्लू लगा देंगे ऐसे, और लगाने के बाद इसको इसके ऊपर चिपका देंगे। ये देखिए, वाओ। और ऐसा ही हम दूसरा तैयार कर लेंगे। ये देखिए, सॉरी गाइस, मेरे पास वो कैंडल नहीं थी, वरना आपको इनके ऊपर जलाकर मैं दिखाती। बहुत अच्छे लगते हैं। बाद में मैंने दिए जलाए थे, बहुत अच्छे लग रहे थे। मेरे पास वो कैंडल थी नहीं। आप इस दिवाली अपने घर पे ऐसा बनाइए और इनके ऊपर कैंडल जलाइए और आप सब खुश रहिए, मस्त रहिए। और मेरी वीडियो को लाइक करिए, subscribe करिए और कमेंट में ज़रूर बताना कि ये कैसा है। बाय बाय दोस्तों, बाय।